गर्मी का मौसम आ गया है। स्कूल कॉलेज में हर साल गर्मियों की छुट्टी हो जाती है, जिसके बाद बच्चे गर्मियों की छुट्टियों को लेकर बहुत उत्साहित होते हैं। वह गर्मियों की छुट्टियों में कहीं बाहर जाने की प्लानिंग करने लगते हैं। परिवार को भी एक साथ समय बिताने और घूमने का अच्छा मौका मिल जाता है। ऐसे में गर्मियों की छुट्टियों में भारत की कई जगहों पर पर्यटकों की संख्या में इजाफा देखने को मिलता है। हालाँकि जो लोग गर्मियों की छुट्टी में कहीं यात्रा की योजना बना रहे हैं, उसके लिए पहला सवाल होता है कि इन छुट्टियों में कहाँ घूमने जाए। गर्मियों के मौसम में घूमने के लिहाज से कई सारे डेस्टिनेशन हैं, जहाँ आपको खूबसूरत वातावरण के साथ ही कई एक्टिविटीज में शामिल होने का मौका भी मिलता है। लेकिन सबसे ज़रूरी बात, इन पर्यटन स्थलों का तापमान। गर्मियों में चिलचिलाती धूप, लू आदि में लोग घर से बाहर निकलने से सोचते हैं। ऐसे में अगर आप किसी ऐसे पर्यटन स्थल की यात्रा का प्लान बना लेते हैं जहां गर्मियों में घूमना मुसीबत बन जाता है, तो आपका समय, पैसा तो बर्बाद होगा ही, साथ ही बीमार भी हो सकते हैं। ऐसे में कहीं घूमने जाने का प्लान बनाने से पहले ये जान लें कि गर्मियों की छुट्टी में आप कहाँ घूमने ना जाएं। कम बजट और कम समय में लोग प्रसिद्ध पर्यटन स्थल जाने के उद्देश्य से आगरा की यात्रा का प्लान बना लेते हैं। आगरा में दुनिया का सातवां अजूबा ताजमहल है। इसके अलावा भी यहाँ कई पर्यटन स्थल हैं। घूमने के लिहाज से ये जगह कितनी ही अच्छी क्यों ना हो, लेकिन गर्मियों के मौसम में अगर आप यहाँ जाने का सोच रहे हैं तो आपको पछताना पड़ सकता है। गर्मियों में आगरा का तापमान बहुत बढ़ जाता है, जिस कारण तेज धूप में यहाँ घूमना मुश्किल हो जाता है। संगमरमर से बना ताजमहल गर्मी में तपने लगता है, इस पर नंगे पैर चलना कठिन हो जाता है। ऐसे में गर्मियों में आगरा जाना अच्छा आइडिया नहीं है। भारतीय और विदेशी पर्यटकों के लिए राजस्थान पसंदीदा टूरिस्ट प्लेस में से एक है। हर साल गोल्डन सिटी के नाम से मशहूर जैसलमेर में लाखों पर्यटन आते हैं। रेत से घिरे इस शहर में सफारी का लुत्फ उठाया जा सकता है, लेकिन गर्मियों के मौसम में रेतीले शहर में घूमना सिर दर्द बन सकता है। यहाँ गर्मी का पारा 40 डिग्री सेल्सियस के पार चला जाता है। इतनी तेज गर्मी में जैसलमेर की यात्रा बेहद बेकार है। युवाओं के बीच गोवा घूमने का अलग ही क्रेज होता है। समुद्र किनारे बसी इस छोटी सी जगह पर लोग अपने दोस्तों या पार्टनर के साथ मस्ती करने पहुंच जाते हैं। यहाँ की नाइट लाइफ, सी एक्टिविटीज युवाओं को अपनी ओर आकर्षित करती है, लेकिन गर्मियों के मौसम में गोवा में एंजॉय करना बहुत मुश्किल का काम होता है। गर्मी के कारण आप दिन भर होटल रूम में ही रह जाएंगे, जिससे कि आपका समय और पैसा दोनों ही बर्बाद होगा। ऐसे में आप गर्मी के मौसम में गोवा का प्लान बनाएंगे तो वो आपका बेकार आइडिया होगा। दक्षिण भारत में कई सारे दार्शनिक स्थल, मंदिर आदि हैं, लेकिन गर्मियों के मौसम में यहाँ की कई जगहों पर जाना अच्छा आइडिया नहीं हो सकता है। इन्हीं जगहों में से एक चेन्नई है। चेन्नई बहुत खूबसूरत जगह है और चेन्नई की बीच काफ़ी खूबसूरत है, लेकिन गर्मी में यहाँ का पारा बहुत ज़्यादा ऊपर चला जाता है, इसलिए बीच पर जाना मुश्किल हो जाता है। ऐसे में गर्मी की छुट्टियों में आप चेन्नई घूमने का प्लान हरगिज़ ना बनाएं।